हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। JCB COMPUTER पर मैं आपका स्वागत करता हूँ, आपका दोस्त भारत भूषण। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किसी भी प्रिंटर का सीरियल नंबर कैसे चेंज कर सकते हो और जो पेज की काउंटिंग होती है वो जीरो कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपका प्रिंटर में कभी-कभी Red light आती है वो भी आप इस प्रॉब्लम से सोल्व कर सकते हो। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने अपने रीसेटर को ओपन करना है। सीरियल नंबर चेंज करने के लिए और पेज की काउंटिंग वो जीरो करने के लिए आपके पास ओरिजिनल रीसेटर होना जरूरी है। अगर आपके पास जेन्युइन रीसेटर नहीं होगा तो आप उसकी काउंटिंग जीरो नहीं कर सकते हो, बिल्कुल भी जीरो नहीं होगी। आपको उसके लिए बायोज ही चेंज करनी पड़ेगी। रीसेटर ओपन होने के बाद आपने अपना मॉडल नंबर सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपने यहाँ से अपना पोर्ट नंबर सिलेक्ट करना है। अभी मेरे पास एल तीन सौ साठ प्रिंटर कनेक्ट है तो हम इसी का डाटा चेंज करेंगे और ये इस रीसेटर से नहीं होगा, हमने दूसरा रीसेटर ओपन करना पड़ेगा जो तीन सौ साठ का है। ये इस रीसेटर से चेंज होगा। आपने रीसेटर ओपन करोगे जैसे ही, उसके बाद हम मॉडल नंबर सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद हम पोर्ट सिलेक्ट करेंगे। आप यहाँ से भी अपना डाटा चेंज कर सकते हो, बट मैं आपको बताऊंगा आपने यहाँ से चेंज नहीं करना है, आपने यहाँ से चेंज करना, आपने इस वाले ऑप्शन पे जाना है और नीचे मेन बोर्ड पे जाना। आपने जो ये नीचे वाला ऑप्शन है ये चुनना आपने, रिप्लेसमेंट वाला है जो, जिस पे लास्ट में एनजी लिखा हुआ है। उसके बाद ओके करना आपने। फ्रेंड्स, अभी एक और बात बता देता हूँ, अगर आपके प्रिंटर की Red light आ रही है या Green light कंटिन्यू ब्लिंकिंग कर रही है, उसके लिए आपने सबसे पहले चेक पे क्लिक करना है। अगर आप चेक पे क्लिक करते हो, अगर आपका सीरियल नंबर इस तरह से आता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये जो सीरियल नंबर आता ही नहीं है या एरर आता है यहाँ पे, तो आपने सीरियल नंबर को डालना जरूरी है। आप यहाँ पर अपने प्रिंटर का सीरियल नंबर डाल सकते हो। आप अपना सीरियल नंबर आपके प्रिंटर के पीछे देख सकते हो, वहां पर प्रिंटर का सीरियल नंबर लिखा होता, या फिर आप अपने मोबाइल नंबर या अपना नाम कुछ भी डाल सकते हो, बट आपने ये याद रखना है कि वो टेन डिजिट्स के अंदर ही होना चाहिए। यहाँ पर डालने के बाद आपने परफॉर्म पे क्लिक करना है और उसके बाद येस पे क्लिक करना है। उसके बाद यह आपको बोलेगा कि प्रिंटर को बंद करके चालू करो और प्रिंटर थोड़ा सा टाइम लेगा प्रोसेसिंग होने में। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पर हेड की आईडी होती है वो डालनी है। अगर आपके पास हेड की आईडी नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हो। नेक्स्ट का ऑप्शन आपने चुनना है। अगर आप वेस्टिंग पैड को क्लीन करना चाहते हो तो आप यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और फ्रेंड्स, जो ये है ये देखने के लिए आपके लिए ज़रूरी है। अगर आप वीडियो को स्किप कर दोगे तो आप इस वीडियो का फ़ायदा नहीं उठा पाओगे, तो इसलिए मैं आपको बताऊंगा आप वीडियो को पूरा देखें। फ्रेंड्स, आपने यहाँ पर फर्स्ट डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर थ्री डालना है। थ्री डालने के बाद आपने इनपुट पे क्लिक करना है उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर भी आपने थ्री ही डालना है और इनपुट पे क्लिक कर देना है फ्रेंड्स। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर आपने टिक मार्क करना है, यहाँ पर आपने सिक्स डालना है, यहाँ पर भी सिक्स डालना है और यहाँ पर भी सिक्स डालना है आपने। उसके बाद इनपुट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फ्रेंड्स जो ये डाटा बता रहा हूं मैं बिल्कुल ओरिजिनल प्रिंटर का डाटा बता रहा हूं, जो पीछे कंपनी से आता है वो डाटा मैं आपको बता रहा हूं। अगर आप वीडियो को स्किप करोगे तो आप इस वीडियो का फायदा नहीं उठा पाओगे और इस तरह की प्रॉब्लम आप बिल्कुल भी सोल्व नहीं कर पाओगे। फ्रेंड्स उसके बाद आपने यहाँ पर टिक मार्क करना है और ये देख लीजिए आपने यहाँ पर 18 डालना है, यहाँ पर 11 डालना है और यहाँ पर भी आपने टिक मार्क करना है, यहाँ पर 19 और यहाँ पर 11 डालना है। फ्रेंड्स जो ये डाटा है आप कोई किसी भी Epson के प्रिंटर में डाल सकते हो। जो मैं सीरीज बता रहा हूं आपको एल दो सौ दस, दो सौ बीस, तीन सौ साठ, तीन सौ अस्सी, तीन सौ पिचासी, एल इकतीस दस है जो इकतीस सोलह, इकतीस पंद्रह, इकतीस पचास और इकतीस बावन। और जो हमारी नई सीरीज आई हुई है बत्तीसों की, उसी का भी सेम डाटा है। ये सब कुछ डालने के बाद आपने इनपुट पे क्लिक करना है और उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फ्रेंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ दोनों पे टिक मार्क कर देना है और यहाँ पर आपने माइनस थ्री डालना है, यहाँ पर माइनस फोर डालना है, यहाँ पर माइनस थ्री और यहाँ पर भी माइनस थ्री। ये सब कुछ डालने के बाद आपने इनपुट पे क्लिक कर देना है फ्रेंड। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है फ्रेंड। उसके बाद आपने ब्लैक पे टिक मार्क कर देना है और यहाँ पर वन डालना है और फिर आपने इनपुट करना है और उसके बाद नेक्स्ट करना आपने। आप अपने बोर्ड की परफॉर्मेंस को चेक करने के लिए यहाँ पर टिक मार्क करें, परफॉर्म पे क्लिक करें। ये इस तरह से थोड़ा सा प्रोसेसिंग के लिए टाइम लेगा फ्रेंड और आपका जो डाटा है वो सेव हो जाएगा। अगर आपका हेड है जो इधर उधर मूवमेंट करने लगे तो आप समझ जाना कि आपका जो पेज की काउंटिंग है वो भी जीरो हो गई है और आपके जो प्रिंटर्स के अंदर एरर था Green light blinking का या Red light का, वो भी दूर हो जाएगा और आपका जो प्रिंटर है बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। देखिए फ्रेंड, ये हमारे पास मैसेज भी आ गया कि हमारा जो प्रिंटर है बिल्कुल कंप्लीट ठीक हो गया है। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है फ्रेंड। उसके बाद फिर आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आप यहाँ से चेक भी कर सकते हो फ्रेंड्स। अगर आप प्रिंट आउट निकालना चाहते हो टेस्टिंग के लिए तो आप यहाँ पर प्रिंट पे क्लिक करके आप प्रिंट निकाल सकते हो, नहीं तो नेक्स्ट पे क्लिक करना है और उसके बाद हम फिनिश कर देते हैं फ्रेंड। फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक्स।